Hello to all my dear students, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे और घर पे रह करके आप लोग बहुत अच्छे से अपनी तैयारी कर रहे होंगे। जैसा कि जितने भी हमारे यहाँ 6 सेमेस्टर के बच्चे जुड़े हुए हैं, आप सभी बच्चों का और जितने भी हमारे उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश के बाहर अन्य राज्यों से भी जो यहाँ पर साथी जुड़े हुए हैं, आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel sumit rana BSc classes पे बहुत बहुत स्वागत है। बच्चों, जैसा कि आज का जो क्लास हमारा होने वाला है ये Fossils के ऊपर ही रहेगा और ये Fossils का पार्ट 2 है, ठीक है। हमने पहले भाग में Fossils क्या होते हैं, क्या है Fossils, इसके बारे में तो डिस्कस कर लिया था, टाइप ऑफ Fossils के बारे में देख लिया था। आज हम बात करेंगे कि Fossils को डिटरमाइन कैसे करोगे, है ना। अगर आपको कोई फॉसिल मिल गया तो उसको कैसे डिटरमाइन किया जाएगा, सिग्निफिकेंस क्या है Fossils का, है ना, डेट डेटिंग क्या है Fossils की, डेटिंग किस तरीके से करते हैं, इस सब टॉपिक के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले क्लास स्टार्ट करने से पहले आप सभी से कहना चाहूंगा कि आप लोगों ने अभी तक अगर हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया है तो गूगल प्ले स्टोर से कर लीजिएगा, नहीं तो कोई बात नहीं, यहाँ पर तो मैं आप लोगों को यूट्यूब के ऊपर क्लासेस दे रहा हूँ। और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो लाइक कर लीजिए अगर नहीं की है, और शेयर नहीं की है तो वो भी कर दीजिए, क्योंकि फ्री ऑफ कॉस्ट आपको अब यूट्यूब जगत में पहली बार ऐसा हो रहा है कि फिर 6 सेमेस्टर की जूलॉजी का पहला पेपर पूरा मैं यहाँ पर फ्री में पढ़ाने वाला हूँ, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं बच्चों। आज हम बात करेंगे सबसे पहले जीवाश्म रिकॉर्ड की अपूर्णता के बारे में, ठीक है। जो जीवाश्म रिकॉर्ड की अपूर्णता है, ठीक है, जो जीवाश्म रिकॉर्ड की अपूर्णता है, that means incompleteness of fossils है, उसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं, राइट। देखो, सबसे पहले यहां पर जो पॉइंट लिखा है उसको समझते हैं। पहला पॉइंट लिखा है कि मरने वाले सभी ऑर्गेनिज्म को Fossils नहीं बनाया जा सकता। पहली बात, जितने भी ऑर्गेनिज्म डेड कर जाते हैं इसका मतलब ये नहीं वो ऑर्गेनिज्म क्या बन जाए, Fossils बन जाए, ठीक है। ऐसा इसलिए है क्योंकि जीवाश्म निर्माण के लिए रिक्वायर्ड कंडीशन बहुत दुर्लभ है। भाई जो जीवाश्म फॉर्मेशन हो रहा है उसके लिए जो एक रिक्वायर्ड एटमॉस्फेयर होना चाहिए, एक रिक्वायर्ड कंडीशन है, वो बहुत बहुत दुर्लभ फॉर्म में पाई जाती है या होती ही नहीं है, पाई ही नहीं जाती है, ठीक है। इसलिए जितने भी ऑर्गेनिज्म मरते हैं, ठीक है, ये जरूरी नहीं कि वह सभी के सभी ऑर्गेनिज्म क्या बन जाएं, यहाँ बच्चों सभी के सभी ऑर्गेनिज्म Fossils बन जाएं, राइट। चलो आगे बढ़ते हैं। दूसरा पॉइंट देखिए लिखा हुआ है, ऐसे बहुत से ग्रुप के एनिमल्स हैं, ऐसे बहुत सारे ग्रुप्स हैं जिनके एनिमल्स हैं जो Fossils के रूप में नहीं बन पाए एवं कई Fossils की खोज ह्यूमन के द्वारा नहीं की जा सकी। बहुत सारे ऐसे Fossils हैं जिन्हें आज हमने खोज नहीं पाया है, या वो मिट्टी में बहुत गहराई में दबे हुए हैं, या कई ऐसे स्थानों पर दबे हुए हैं जहां पर हम नहीं पहुंच पाए अभी तक, ठीक है। तो Fossils को या तो हमने अभी खोज नहीं पाया है, या उस प्रिमिटिव कंडीशन में जो ऑर्गेनिज्म रहते होंगे, पुरातन समय में जो ऑर्गेनिज्म रहते होंगे, उनके मरने के बाद में उनका डिकम्पोजिशन हो गया, जो हमें आज नहीं मिल पाया, ठीक।
आगे देखिए लिखा हुआ है, जीवाश्म रिकॉर्ड के माध्यम से ज्ञात स्पीसीज की संख्या आज लिविंग स्पीसीज की संख्या के लगभग पांच परसेंट से भी कम है। जो हमने जीवाश्म प्राप्त किए हैं, Fossils को जो प्राप्त किया है हमने जीवाश्म रिकॉर्ड के माध्यम से, है ना, Fossils के रिकॉर्ड के माध्यम से जो ज्ञात स्पीसीज हैं, जो हमें आज की डेट में पता है स्पीसीज, इनकी संख्या अगर आप देखें, ठीक है, तो लिविंग स्पीसीज की संख्या के पांच परसेंट से भी कम है। जो लिविंग स्पीसीज की संख्या पाई जा रही है ये इनसे बहुत ज्यादा है, ठीक, पांच परसेंट कम ही है। लेकिन ऐसा जरूरी नहीं कि डाटा सही है, हो सकता है कि बहुत सारी स्पीसीज पाई जाती हो जो आज हमने खोजी नहीं पाई, है ना। आगे देखिए लिखा हुआ है, Fossils किसी स्पीसीज के करीबन एक परसेंट से भी कम का प्रतिनिधित्व कर सकती है। जो फॉसिल से बेटा वो किसी भी स्पीसीज के कम से कम किसी भी स्पीसीज के एक परसेंट से भी कम का क्या कर सकती है बेटा, प्रतिनिधित्व कर सकती है। चलो अब हम बात करेंगे कि जो जीवाश्मीकरण है इसके लिए आवश्यक शर्तें, है ना, कंडीशंस रिक्वायर्ड फॉर फॉसिलाइजेशन। भाई क्या कंडीशंस रिक्वायर्ड है फॉसिलाइजेशन होने के लिए, कैसे फॉसिलाइजेशन हो सकता है, है ना, तो उस कंडीशंस के बारे में भी हम लोग थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं भाई। देखिए पहला पॉइंट यहाँ पर लिखा हुआ है, पहला पॉइंट लिखा है बच्चों कि यदि यदि ऑर्गेनिज्म के बॉडी का कोई हार्ड ऑर्गन, यानी कि कोई एक ऑर्गेनिज्म है उसके बॉडी का कोई एक बहुत ज्यादा हार्ड ऑर्गन है, जैसे कि हम बात करते हैं बोन की, ठीक है, टीथ की, या हम कवर की बात करें, खोल की बात करें आदि है, तो Fossils बनने की संभावना अधिक होती है। तो इस भाग से जो Fossils बेटा बन सकता है वो बहुत ज्यादा रूप में बन सकता है, ठीक। Fossils भाग के बनने की संभावना क्या होती है बेटा, अधिक हो जाती है। इस बात को आप याद रखिएगा, पहली बात, क्योंकि हार्ड ऑर्गन धीरे धीरे डिकम्पोज होते हैं। जो हार्ड ऑर्गन होते हैं वो बहुत ही धीमे धीमे क्या होते हैं बेटा, डिकम्पोज होते हैं। दूसरी बात लिख लीजिए, टेरेस्ट्रियल एनिमल्स के कंपेयर में, यानी कि जो टेरेस्ट्रियल एनिमल्स पाए जा रहे हैं उनके कंपैरिजन में अगर आप एक्वाटिक एनिमल की बात करें, ठीक, एक्वाटिक एनिमल्स के Fossils बनने की संभावना अधिक होती है। यानी कि जो भूमि पर एनिमल पाए जा रहे हैं उनकी अपेक्षा यदि आप बात करते हैं किसकी, पानी में रहने वाले Fossils की, पानी में रहने वाले जंतुओं की, तो यह जंतु आप देखेंगे कि इनके इनके Fossils बनने की संभावना क्या होती है बेटा, अधिक हो जाती है। इनके बनने की संभावना क्या हो जाती है, अधिक हो जाती है। अगला पॉइंट, वह रीजन जो इरोशन, इरोशन कहने का मतलब क्या होता है बेटा, अपरदन, जहां पर मिट्टी का छटाव हो रहा होता है, ठीक है, से गुजर रहे हैं।
Fossils फॉर्मेशन के लिए उपयुक्त नहीं है। अगर ऐसी जगहों पर कोई ऑर्गेनिज्म रिजर्व कर रहा है या रह रहा है तो जाहिर सी बात है वो Fossils बनने के काबिल नहीं है, वहां पर Fossils नहीं बन सकता, ठीक है। लेकिन वह रीजन, ऐसा क्षेत्र जहां डिपोजिशन हो रहा है, डिपोजिशन कहने का मतलब समझते हो, मिट्टी की लेयर बन रही है ना, मिट्टी की लेयर बनती चली जा रही है, डिपोजिशन हो रहा है, वहां पर फॉसिलाइजेशन के उपयुक्त है। वह वह स्थान फॉसिलाइजेशन के लिए क्या होता है बेटा, उपयुक्त होता है। अगला पॉइंट देखिए लिखा हुआ है, मिनरलाइजेशन व पेट्रिफिकेशन की प्रक्रिया के लिए खनिजों की उच्च सांद्रता की आवश्यकता होती है। भाई जब मिनरलाइजेशन होगा, जैसे मान लीजिए आपको पता है मिनरलाइजेशन से भी तो Fossils बनता है या पेट्रीफाइंग Fossils होते हैं ना, तो मिनरलाइजेशन की बात करें या पेट्रिफिकेट की बात करें, पेट्रिफिकेशन की बात करें, तो इसके लिए इसके लिए आप देखते हैं कि खनिजों की उच्च सांद्रता क्या होती है बेटा, हाई कंसंट्रेशन ऑफ मिनरल्स होना बहुत रिक्वायर्ड है, तभी वहां पर क्या होता है, रिप्लेसमेंट हो सकता है एक Fossils के रूप। अगला पॉइंट बच्चों, अगला पॉइंट देखिए लिखा हुआ है, फॉसिलाइजेशन की शुरुआत के लिए जीवों को अपघटन से रोका जाना चाहिए। जैसे मान लीजिए अब जो हम लोग हैं तो हमारे अगर मान लीजिए कभी कोई स्पीसीज इंडेंजर्ड फॉर्म में है तो उसका अगर हमें Fossils बनाना है तो जाहिर सी बात है उसके लिए उस कंडीशन को हमें क्रिएट करना पड़ेगा कि डिकम्पोज ना हो, ममी बना दी जाए, है ना, रोका जाना चाहिए। और कई जीव Fossils फॉसिलाइजेशन से पहले ही विघटित हो जाते हैं। अब जाहिर सी बात आपको पता है कि फॉसिलाइजेशन हुआ नहीं, फॉसिलाइजेशन हो नहीं पाया और ऑर्गेनिज्म क्या हुआ, डिकम्पोज हो गया बैक्टीरिया के द्वारा। तो ऐसा ना हो तो ज्यादा अच्छा है, और ऐसा होगा ये तो नेचुरल फैक्टर है। अगला पॉइंट, फॉसिलाइजेशन की शुरुआत के लिए डेड ऑर्गेनिज्म को अपघटन से पहले तल छट से ढक दिया जाना चाहिए, है ना। अगर मान लो कि किसी ऑर्गेनिज्म का फॉसिलाइजेशन होना है तो उसके लिए क्या होना चाहिए, उसकी स्टार्टिंग के लिए डेड, जो डेड ऑर्गेनिज्म है उसके अपघटन से पहले, उसके डिकम्पोजिशन से पहले, इससे बेटा डिकम्पोजिशन से पहले उसको तल छट से ढक देना चाहिए और उन्हें इरोजन एवं एनवायरमेंटल डैमेज से बचाया जा सकता है। ठीक है, इन्हें आप एनवायरमेंटल डैमेज और इरोजन से बचाएं। आगे देखिए नेक्स्ट पॉइंट, सॉफ्ट बॉडी वाले ऑर्गेनिज्म शायद ही कभी Fossils बनते हैं। जैसे आपको पता है कि जो सॉफ्ट बॉडी जिनका होता है वे ऑर्गेनिज्म शायद ही कभी क्या होते हैं बेटा, Fossils बन सकते हैं। मैंने टाइप ऑफ Fossils में इसके विषय में पूरा डिटेल में चर्चा किया है। ठीक है, अगर उन्होंने किसी तरह सही वातावरण, अगर उन्हें किसी तरह सही वातावरण मिल जाए तो वह भी Fossils बन सकते हैं, है ना, इंप्रेशन के फॉर्म में।
आगे देखिए लिखा हुआ है कि जीवाश्म रिकॉर्ड, ये नई लाइन से स्टार बना करके पॉइंट लिख लीजिएगा, उसके अंतर्गत मत लिखिएगा, ठीक है, उसके अंतर्गत नहीं लिखना है आपको कि क्या हो रहा है भाई, कि जीवाश्म रिकॉर्ड अत्यधिक आसान है, असमान है, ठीक है। जीवाश्म रिकॉर्ड जो होता है वो अत्यधिक असमान होता है और इसमें ज्यादातर हार्ड बॉडी वाले जीवों के फॉसिल शामिल हैं, जिससे सॉफ्ट बॉडी, जिससे सॉफ्ट बॉडी वाले जीवों के ज्यादातर समूहों का जो Fossils रिकॉर्ड होता है वो बहुत कम या बिल्कुल नहीं पाया जाता, ठीक। अगला पॉइंट, जिन ग्रुप्स का अच्छा Fossils रिकॉर्ड माना जाता है वे वर्टिब्रेट, इकाइनोडर्म्स और ब्रांकियोस्टोमा या ब्रांकियोपोड्स और आर्थ्रोपोड्स के कुछ समूह में से एक है। यानी कि इस सदस्यों के या इस समूह में जो सदस्य पाए जा रहे हैं, हाँ, इनका अगर फॉसिलाइजेशन हुआ है तो काफी अच्छा फॉसिलाइजेशन हो सकता है, ठीक है। अब देखिए लिखा हुआ है सिफेलोपोड्स व जेलीफिश जैसे जीवों के शरीर के विपरीत उनकी कठोर हड्डियां और खोल आसानी से Fossils बना सकते हैं, ठीक है। अगर आप सिफेलोपोड्स की बात करें या जेलीफिश की बात करें, इनके विपरीत अगर आप बात करते हैं वर्टिब्रेट, इकाइनोडर्मेट्स और ब्रांकियोपोड्स की, ठीक है, तो इनके जो ऑर्गेनिज्म है, ये जो ऑर्गेनिज्म इनके अंदर जो हड्डी है, ठीक है, या जो कठोर चोल खोल पाया जा रहा है, ये आसानी से क्या कर सकता है बेटा, Fossils बना सकता है। देखिए यहां पर एक मैंने स्टार बना करके एक पॉइंट लिखना है जिसको हम लोग बोलते हैं बेटा रोमर्स गैप। एक वैज्ञानिक है रोमर, इसने एक गैप को ढूंढा था, ठीक है, रोमर ने एक गैप को ढूंढा था, पूछा जाता है, स्टार बना करके इसको लिख लीजिएगा, बहुत विशेष नहीं है लेकिन आप इसको याद रखिएगा। रोमर गैप क्या कहता है, देखिए लिखा हुआ है कार्बोनिफेरस पीरियड की शुरुआत में लगभग 360 से लेकर के 345, ठीक है, 360 से लेकर के 345 मिलियन वर्ष पहले या 345 से लेकर के 360 मिलियन वर्ष पहले कोई रेलिवेंट Fossils रिकॉर्ड नहीं मिला था, मतलब इस बीच में कोई Fossils हमको नहीं मिले, ठीक, कब, कॉर्निफेरस पीरियड में। अगर आप यहां पर बात करते हैं टेट्रापोडा Fossils रिकॉर्ड में, लगभग आप देखेंगे तो 15 मिलियन वर्ष का अंतर है। तो यानी कि कार्बोनिफेरस पीरियड में, कार्बोनिफेरस पीरियड के बाद में जो टेट्रापोड के हमें Fossils मिले हैं, चतुष्पादकीय जीवों के जो Fossils मिले वो लगभग 15 मिलियन वर्ष बाद मिले हैं, ठीक, इतना अंतर है। और इस अंतर को जीवाश्म वैज्ञानिक अल्फ्रेड रोमर ने, है ना, जीवाश्म जो वैज्ञानिक अल्फ्रेड रोमर है, इसने पहचाना और इसीलिए इस अंतर को रोमर्स गैप कहा जाता है। इसीलिए इसे क्या कहा जाता है बेटा, रोमर्स गैप कहा जाता है। तो रोमर्स गैप यदि आ जाए पूछने के लिए तो आप याद कर लीजिएगा, कुछ ऐसा है रोमर्स गैप की कहानी।
हाँ, अब हम बात करते हैं determine, determination of age of fossils. जो Fossils हमने प्राप्त किया उस Fossils को हम डिटरमाइन कैसे करेंगे, है ना, उसकी एज को हम कैसे डिटरमाइन करेंगे, इस बारे में चर्चा कर। थोड़ा सा कैमरा सेटल कर दूं कि मुझे ऐसा लग रहा है कि कैमरा थोड़ा सा गड़बड़ाइजेशन कर रहा है, है ना, थोड़ा सा बस अभी सही लग रहा है मेरे को। हाँ ठीक है, सारे पॉइंट्स दिख रहे हैं, ठीक। अब हम बात करते हैं बच्चों किसकी, determination of age of fossils. Fossils जो हमने देखा है उसको हम कैसे डिटरमाइन करेंगे उसकी एज को। तो सबसे पहला पॉइंट देखिए लिखा हुआ है, Fossils की स्टडी ऑर्गेनिज्म की इवोल्यूशनरी हिस्ट्री को प्रूव करने की मोस्ट सिग्निफिकेंट एविडेंस है। अगर आप Fossils की स्टडी कर रहे हैं, Fossils का अध्ययन कर रहे हैं, तो जो ऑर्गेनिज्म है इनके इवोल्यूशन हिस्ट्री को आप अच्छे से प्रूव कर सकते हैं, ठीक है, कि इवोल्यूशन कैसे हुआ होगा इसको आप अच्छे से समझ सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट, किसी Fossils की स्टडी से करेक्ट कंक्लूजन प्राप्त करने के लिए इस Fossils की एक्चुअल करेक्ट एज को डिटरमाइन करना आवश्यक होता है। अगर आप किसी भी Fossils की स्टडी कर रहे हैं और उस Fossils की स्टडी करने के समय आप अगर उसकी करेक्ट करेक्शन को, कंक्लूजन को देखना चाहते हैं, एकदम सही प्रकार के कंक्लूजन को प्राप्त करना चाहते हो ना बच्चों, तो इसके लिए तो इस Fossils की एक्चुअल करेक्ट एज डिटरमाइन करना क्या होता है, बहुत बहुत रिक्वायर्ड होता है। तब आप पता कर पाओगे कि एक्चुअल में किस कंडीशन का होगा। नेक्स्ट पॉइंट कि किसी फॉसिल की एज रॉक में Fossils की कंडीशंस के अकॉर्डिंग भी डिटरमाइन की जा सकती है। अगर किसी रॉक के अंदर कोई Fossils दब गया या कोई ऑर्गेनिज्म दब गया तो उसके दबने के कंडीशन के आधार पर भी हम ये पता कर सकते हैं कि ये कितना पुराना है, ये डिटरमाइन किया जा सकता है। किसी रॉक की लोअर पार्ट में पाए जाने वाले Fossils अधिक पुराने माने जाते हैं। अगर मान लो कोई एक रॉक है, एक चट्टान है, और यहाँ पर यदि कोई Fossils पाया जा रहा है तो ये बहुत पुराना है, इसके ऊपर पाया जा रहा है तो कुछ पुराना है, और यहाँ पर पाया जा रहा है तो कोई पुराना नहीं, अभी जल्दी मरा है, ठीक है। तो किसी रॉक के लोअर पार्ट में पाए जाने वाले Fossils अधिक पुराने माने जाते हैं और किसी Fossils या रॉक एज सही रूप में ज्ञात करने की most significant method radioactive clock method मानी जाती है। अगर आप किसी रॉक की एज को, है ना, चट्टान कितनी पुरानी है, उस चट्टान की एज को पता करेंगे तो उसके लिए एक मेथड का यूज किया जाता है जो कि बहुत बहुत महत्वपूर्ण मेथड है, जिसे हम लोग रेडियो एक्टिव क्लॉक मेथड के नाम से जानते हैं, ठीक है।
आगे देखिए लिखा हुआ है रॉक्स में रेडियम, ठीक है, यूरेनियम और थोरियम आदि रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स मिनरल्स के रूप में पाए जाते हैं। अब रॉक के अंदर क्या क्या मिलता है तो आप ये भी याद रखिएगा, रॉक के अंदर रेडियम मिलता है, यूरेनियम मिलता है और थोरियम मिलता है, ठीक, ये सब रेडियो एक्टिव मेथड है। अगला पॉइंट देखिए लिखा हुआ है कि यह रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स एक डिफिनिट रेट से किसी स्टेबल कंपाउंड में चेंज हो जाती है। तो ये जो बेटा रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स है, जिसको रेडियम, यूरेनियम और थोरियम कह रहे हैं, एक डेफिनेट रेट से किसी स्टेबल कंपाउंड में, किसी स्टेबल कंपाउंड में क्या होता है बेटा, चेंज हो जाती है, ठीक है। जैसे यूरेनियम जो होता है वो ऑलमोस्ट 4.5 बिलियन ईयर ओल्ड, अगर यूरेनियम की आप बात करें तो करीबन करीबन 4.5 बिलियन वर्ष पुराना अगर ये है तो ये किसमें चेंज हो जाएगा, लेड व हीलियम में, है ना, सीसे में और हीलियम में क्या होता है बेटा, चेंज हो जाता है, ठीक, ये भी बात आप याद रखिएगा। किसी रॉक या Fossils में यूरेनियम और लेड की क्वांटिटी के रेशियो को ज्ञात करने, रेशियो को ज्ञात करके इस रॉक की एज को डिटरमाइन किया जा सकता है। अब हमें ये पता है कि यूरेनियम की अगर हम बात कर रहे हैं तो यूरेनियम करीबन 4.5 बिलियन ईयर अगर पुराना है तो वो लेड में और किसमें बेटा चेंज हो जाता है, हीलियम में चेंज हो जाता है। अब यदि मान लो कोई Fossils लेड या हीलियम में मिल रहा है तो जाहिर सी बात है, पहली बात तो हम यही समझ गए कि भैया 4.5 बिलियन ईयर एगो पुराना है, मतलब 4.5 बिलियन ईयर ओल्ड है ये Fossils, ठीक है, समझ में आ रहा है। ऐसे हम एज को क्या करते हैं, इसकी डिटरमाइन कर सकते हैं। आगे देखिए लिखा हुआ है रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स का यूज करके किसी रॉक या Fossils की आगे की करेक्ट मैनर में डिटरमाइन करने की एक significant method radioactive carbon method के रूप में डेवलप की गई, जिसे रेडियो कार्बन डेटिंग कहते हैं। किस रूप में डेवलप की गई बेटा, रेडियो एक्टिव कार्बन मेथड के रूप में डेवलप की गई, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, रेडियो कार्बन डेटिंग कहते हैं। लेकिन इस मेथड द्वारा चालीस हजार वर्ष से अधिक प्रिमिटिव Fossils की आगे या एज डिटरमाइन नहीं की जा सकती, ठीक है। इसकी क्या नहीं डिटरमाइन की जा सकती, एज डिटरमाइन नहीं की जा सकती। कितनी पुरानी बेटा, तो चालीस हजार, चालीस हजार वर्ष, ठीक है, चालीस हजार वर्ष पुराने, चालीस हजार वर्ष पुराने Fossils की आप एज को डिटरमाइन नहीं कर सकते इस मेथड के द्वारा, ठीक। तो ये तो बात हो गई हमारी डेटिंग की, किस तरीके से डेटिंग की जाती है। अब हम बात करेंगे सिग्निफिकेंस ऑफ Fossils स्टडी। अगर आप फॉसिल स्टडी कर रहे हैं तो उसका सिग्निफिकेंस क्या है, महत्व क्या है, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो देखिए पहला पॉइंट यहाँ पर लिखा हुआ है कि Fossils ऑर्गेनिक एवोल्यूशन का मोस्ट सिग्निफिकेंट एविडेंस माना जाता है। अगर आप इवोल्यूशन पढ़ रहे हैं और इवोल्यूशन में अगर आपको Fossils मिल जाता है तो आप इवोल्यूशन को और अच्छे से बेहतर तरीके से समझ सकते हैं।
दूसरा बात, इसके स्टडी ऑर्गेनिक एवोल्यूशन के संबंध में फॉलोइंग कंक्लूजन्स प्राप्त। अगर आप ऑर्गेनिक एवोल्यूशन की बात करें, ठीक है, ऑर्गेनिक एवोल्यूशन की बात करें, रासायनिक उद्विकास की बात करें, है ना, तो उसके लिए बहुत सारे मेथड यहाँ पर या बहुत सारे फॉर्म यहाँ पर दिए गए हैं। जैसे पहला पार्ट देखिए लिखा हुआ है कि फॉसिल स्टडी द्वारा प्रिमिटिव टाइम से पाए जाने वाले एनिमल्स व प्लांट के संबंध में इंफॉर्मेशन फाइंड होती है, जैसे डायनासोर आदि। ठीक है, डायनासोर आदि के संबंध में इंफॉर्मेशन केवल इनके Fossils की सहायता से कलेक्ट की गई है। तो जाहिर सी बात है, डायनासोर्स हो या आर्कियोप्टेरिक्स हो या बहुत कितना भी पुराना ऑर्गेनिज्म क्यों ना हो, Fossils क्यों ना हो, उसको हमने इसी मेथड के द्वारा क्या किया है, प्राप्त किया है। इसी प्रकार राइनिया आदि प्रिमिटिव, राइनिया आदि प्रिमिटिव के संबंध में, ठीक है, राइनिया आदि प्रिमिटिव प्लांट के या प्रिमिटिव ब्रायोफाइट के संबंध में, टेरिडोफाइट के संबंध में इंफॉर्मेशन के केवल इंफॉर्मेशन केवल इनकी Fossils की सहायता से निर्मित की गई है। अब राइनिया आप जानते हैं ना, राइनिया क्या है बेटा, ये जो है ना एक्सटिंक्ट हो चुका प्लांट है, ठीक है। आगे देखिए लिखा हुआ है कि Fossils के स्टडी द्वारा एनिमल के किसी स्पेसिफिक ग्रुप के ऑल ऑर्गेनिक इवोल्यूशन के रिलेशनशिप में, है ना, रिलेशनशिप में एविडेंसेस फाइंड होते हैं। भाई Fossils के स्टडी द्वारा एनिमल्स के किसी स्पेसिफिक ग्रुप, अगर आप मान लो कोई एक एनिमल का स्पेसिफिक ग्रुप पाया जा रहा है तो उस ग्रुप के ऑल ऑर्गेनिक इवोल्यूशन के रिलेशनशिप, मतलब ऑर्गेनिक इवोल्यूशन जो हो रहा है उसके रिलेशनशिप में आपको एविडेंसेस क्या होते हैं, फाइंड होते हैं। जैसे हॉर्सेस की अगर हम बात करें या एलिफेंट की बात करें तो इनके इनके इवोल्यूशन की ऑल हिस्ट्री मैनी Fossils की सहायता से, मैनी Fossils की सहायता से एक डिफरेंट सीक्वेंस में समझा जा सकता है, ठीक है। तो फाइलोजेनी ऑफ हॉर्सेस को डेफिनेटली हम लोग पढ़ेंगे, तो आगे बताऊंगा कि किस तरीके से हॉर्स का इवोल्यूशन हुआ है, है ना, एलिफेंट का भी ऐसे कुछ इवोल्यूशन हुआ होगा, तो आप उसकी इवोल्यूशनरी प्रोसेस से उसको क्या कर सकते हैं, रिलेट कर सकते हैं। आगे देखिए लास्ट पॉइंट लिखा हुआ है कि जो Fossils स्टडी है इसकी सहायता से, Fossils स्टडी की सहायता से किसी प्लेस पर प्रिमिटिव टाइम से जियोलॉजिकल कंडीशन व क्लाइमेटिक कंडीशन के, जियोलॉजिकल कंडीशन व क्लाइमेटिक कंडीशन के संबंध में अनेक एविडेंसेस प्राप्त होते हैं, है ना। कहीं भी अगर मान लीजिए कोई Fossils प्राप्त हुआ तो हम उस Fossils को प्राप्त करके ये पता कर सकते हैं कि उस Fossils जो हमें Fossils मिला है कि उस टाइम में कौन सा क्लाइमेटिक कंडीशन या जियोलॉजिकल कंडीशन रहा होगा, ठीक है। जैसे किसी प्लेस पर अगर मोलस्का और इकाइनोडर्मेटा के Fossils प्राप्त होते हैं, ठीक है, तो ये माना जाता है, प्राप्त होने पर ये माना जाता है कि प्रिमिटिव टाइम से इस प्लेस पर सी होने को कंफर्म करता है। यानी माना जाता है कि हो सकता है कि पुराने समय में इस एरिया में क्या पाया जा रहा हो, समुद्र पाया जा रहा हो। ठीक, यदि इसी प्रकार किसी प्लेस पर या उसी प्लेस पर रेनडियर यानी बारहसिंगा आपको देखने को मिलता है, और बारहसिंगा ठंडे इलाकों में मिलता है, कि Fossils यदि पाए जाते हैं तो पाए जाने पर यह उस प्लेस को प्राचीन काल में अत्यधिक रूप से कोल्ड होने का इंडिकेशन होता है। तो यदि मान लो किसी एरिया में जहां पर सूखा पड़ा हो, वहां पर अगर आपको आ, कौन से बेटा मिल रहे हैं Fossils, एकाइनोडर्म्स और मोलस्का के Fossils मिल जाए, तो <coughs> ये एक चौंकाने वाली बात होगी कि हो सकता है उस पीरियड में या जब वो मिला वहां पे कभी, है ना, जब ये वहां राज किया करते थे, तो हो सकता है कि वहां पानी हुआ हो, पानी होता हो, लेकिन धीरे धीरे बदलती हुई वातावरणीय दशाओं, क्लाइमेटिक चेंजेस के आधार पर, ठीक है, ये जो पानी था वहां सूख गया और ये Fossils के रूप में तब्दील हो गए। या कहीं पर बहुत ठंडा इलाका है और वहां पर धीरे धीरे गर्मी, क्लाइमेटिक चेंज, क्लाइमेट चेंज होने के कारण गर्मी पड़ने लगे, तो ठंडे इलाके में आपको क्या मिलता है, है ना, बारहसिंगा मिलता है, रेनडियर मिलता है। तो ये क्या होगा, उस इलाके में नष्ट हो जाएगा और इसके Fossils अगर वहां पर मिल रहे हैं तो इस बात का इंडिकेशन है कि उस एरिया में कभी ना कभी बहुत ज़्यादा ठंडी हुआ करती होगी, क्योंकि आज की डेट में बहुत गर्मी पाई जा रही है। ठीक है, तो ये बेटा हमारा कंप्लीट होता है Fossils के ऊपर पूरा का पूरा चैप्टर। अब एक हमारा टॉपिक और रह गया है, उसको मैं जल्दी बना करके डाल दूंगा आप लोगों के बीच में। जो फाइलोजेनी है हॉर्स की, उसको हमको देखना है। तो फाइलोजेनी ऑफ हॉर्स, ठीक है, फाइलोजेनी ऑफ हॉर्स, हॉर्स की जो फाइलोजेनी है इसके बारे में अपन लोग डिस्कस करेंगे, वो भी नेक्स्ट क्लास में। तो आज के लिए बच्चों इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। बस आप लोग क्या करते रहें कि भाई क्लास में जुड़ते रहें और क्लास में जुड़ करके इसको जो भी आपने यहाँ पर पढ़ा है आज की डेट में, इसको लाइक करें, अपने साथियों के साथ शेयर करें। जितना ज़्यादा लाइक आएगा वीडियो पे उतना ज़्यादा हम मोटिवेट होंगे। आप चैनल सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल सब्सक्राइब करेंगे तब भी हम मोटिवेट होंगे और आपके लिए यहाँ पर बहुत ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट को लाने का प्रयास करेंगे और जल्द से जल्द कंप्लीट कराएंगे। ठीक है, तो मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट क्लास में। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। तब तक के लिए सभी को जय हिंद, जय भारत।